इंतहा हो गई इंतजार की, अब और नहीं दोस्तों। स्वागत है आप सभी का CA FINAL के इस न्यू कोर्स के वीडियो में। Finally on the CA day first of July 2023 नए सीए लोगों के साथ chartered accountants of India CA final intermediate और फाउंडेशन के न्यू कोर्स का भी पर्दारोपण होने वाला है। And now finally the new course as it was proposed initially, as it is, is getting implemented. No issues arose, everything got cleared, and we finally have the new course becoming applicable from May 2024. इस वीडियो में मैं आपको न्यू कोर्स के बारे में जो मेरे पास अभी तक जानकारी है वो शेयर करूंगा। इसके अलावा आपके कोई भी क्वेश्चंस हैं तो आप कमेंट्स में डाल दीजिए। डेफिनेटली सारे क्वेश्चंस का जवाब समय रहते रहते इंस्टीट्यूट खुद दे देगा, लेकिन आपको लगता है कि कोई स्पेसिफिक क्वेश्चंस आप चाहते हैं कि हम अभी से उनको पुटअप कर दें, we will do that. सबसे पहले प्रपोज्ड और फाइनलाइज में क्या कोई फर्क हुआ? एज पर माई इंफॉर्मेशन जैसा प्रपोज किया गया था वैसा फाइनलाइज हो गया विथ वेरी माइनर चेंजेस। इसका मतलब सीए डे पे अनाउंस होने वाला नया कोर्स जुलाई 2023 में ही आ जाएगा, जिसमें जुलाई 2023 में आपको स्टडी मटेरियल भी मिल जाएंगे। एक्सपेक्टेड है कि आपका स्टडी मटेरियल एटलीस्ट एफआर और ऑडिट का जो मैंने पता किया है जुलाई 2023 में इंस्टीट्यूट पब्लिश कर देगा, बिकॉज तैयारियां ऑलमोस्ट हो चुकी है। छह सब्जेक्ट जो प्लान किए गए थे फाइनल स्टेज पे, इंटरमीडिएट स्टेज पे वो दिए गए। जो पेपर वाइज पासिंग का कॉन्सेप्ट था कि होंगे दो ग्रुप्स, लेकिन अगर एक पेपर आपने पास कर लिया तो वो पेपर पास माना जाएगा, अगले अटेम्प्ट में आपने फिर एक पेपर पास कर लिया तो उसे पास माना जाएगा। इस तरह का कंसेप्ट जो प्रपोज किया गया था वो लागू होने की उम्मीद है। And two years articleship as proposed, no parallel attempt for the moment are proposed. That means क्योंकि ये कंपेरेटिवली इजी टू गिव हो रहा है, इस कारण से पैरेलल अटेम्प्ट्स इंस्टीट्यूट मानता है कि अब कोई क्यों पुराने कोर्स में ज़्यादा पेपर्स देने की इच्छा रखेगा, इसलिए वो प्रपोज नहीं है। एमसीक्यूज सारे पेपर में प्रपोज्ड है एंड एमसीक्यूज में नेगेटिव मार्किंग सारे पेपर्स में प्रपोज्ड है, जो एक major change for good and for not so good है, because now in all subjects MCQ mean scoring बढ़ जाएगी, बट नेगेटिव मार्किंग से एक uh, हमें कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग स्टैंडर्ड की और हमारे सारे सब्जेक्ट्स की बहुत बढ़ाना होगी, क्योंकि अब हम कैजुअली एमसीक्यूज क्लियर नहीं कर पाएंगे। ये फैक्ट है दोस्तों कि मेजॉरिटी स्टूडेंट कई सारे पेपर में एमसीक्यू के भरोसे मेजॉरिटी ऑफ their marks लेकर आते थे, यानी 45-50 पर पास होने वाले स्टूडेंट जिन पेपर में एमसीक्यूज होते थे, एमसीक्यू में ही 20 टू 25 मार्क्स लेके आ जाते थे आउट ऑफ 30 और बैलेंस 70 मार्क्स से स्कोर करते थे। तो नेगेटिव मार्किंग आने से अब आपको बहुत कंसेप्चुअली और क्वेश्चन आंसर्स की सॉलिड प्रैक्टिस के साथ तैयारी करनी होगी। एक सवाल उठता है कि सर क्या पेपर आसान हो जाएंगे, क्या सीए आसान हो जाएगा?
मुझे ऐसा लगता है कि आसान is something which in today's world is not in the dictionary, because आजकल सब कुछ रेगुलेटेड होता है पासिंग परसेंटेज से। इंस्टीट्यूट का अभी भी जो पेपर इनफैक्ट सिलेबस है, उस सिलेबस को इंस्टीट्यूट चाहे तो और ज़्यादा डिफिकल्ट करके चार परसेंट पासिंग परसेंटेज कर सकता है और आसान करके ईजी पेपर या चेकिंग करके उसका रिजल्ट थर्टी परसेंट फोर्टी परसेंट भी ले जा सकता है। तो it is more of a passing percentage which is important, जो मुझे लगता है कि न्यू कोर्स में भी इंस्टीट्यूट फिफ्टीन ट्वेंटी परसेंट जितना ही रखेगा जैसा अभी है। डेफिनेटली मई ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं कि थोड़ा हमें कुछ तूफानी पासिंग परसेंटेज मिल जाए। हावेवर नवंबर ट्वेंटी थ्री तक के स्टूडेंट्स के लिए इसमें कोई बदलाव नहीं है, whether it is for foundation, intermediate or final, it is only from twenty twenty-four all your exams will be from the new syllabus, again whether it is foundation, intermediate or final. Queries इसके अलावा आपकी जितनी भी हैं आप सब कमेंट बॉक्स में डाल दें, बाकी थोड़ा सब्र करो, उसका फल मीठा होगा। हफ्ते भर में आपको सारी जानकारी और इंस्टीट्यूट की तरफ से मिल जाएगी, नहीं तो हम है ना। अब अपन बात करते हैं दोस्तों अपनी नई बैचेस की। इंटरमीडिएट में अभी तक मैं सिर्फ एडवांस अकाउंट्स लेता था due to paucity of time, plus <clears throat> I've been uh, majorly a faculty of advanced accounts all throughout, uh, where I've been teaching accounting standards and only the advanced accounts portion. Thankfully, अब इंस्टीट्यूट का जो नया सिलेबस प्रपोज्ड है उसके अंतर्गत इंटरमीडिएट में आपका 60 to 70% weightage of the paper of accounts, which is one single paper in intermediate, is accounting standard. <clears throat> So I'll be taking that particular paper, plus I'll be also taking the paper of audit as I've been taking since 2006. इसके अलावा जो आपके चार पेपर्स हैं उन सभी की क्लासेस फेस टू फेस अलग और लाइव ऑनलाइन अलग, जो रिकॉर्ड भी होगी, ये मोड्स पर अवेलेबल होगी फाउंडेशन के रिजल्ट्स आने के बाद for all the subjects. Final की नई बैचेस की बात करते हैं। इंस्टीट्यूट से एक्सपेक्टेड है कि नए सिलेबस का स्टडी मटेरियल भी इंस्टीट्यूट फर्स्ट जुलाई से फिफ्टीन जुलाई के दौरान पब्लिश कर देगा, और उस लॉजिक और कारण से I have kept the new batches starting from 15th of July or one week of publishing of the study material, whichever is later. बहुत ध्यान से सुन लीजिए दोस्तों, जब नया कोर्स आज से पहले आया था 2017 में, तब कई सारे स्टूडेंट्स ने ब्लेंडिंग के ऑप्शन यूज किए, जैसे कि या तो उन्होंने पुराने कोर्स से पढ़ाई कर ली और फिर उसके बाद न्यू कोर्स के उन्होंने अमेंडमेंट या रिविजन्स के बेसिस पे चीज़ों को कवर करने की कोशिश की। कई बैचेस इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल आने से पहले स्टार्ट हो गई, बच्चों ने ज्वाइन कर ली और बाद में जब स्टडी मटेरियल में कंटेंट की कवरेज देखी तो वो बहुत डिफरेंट था जो उन्होंने पढ़ा उससे। हालांकि उस समय एफआर की अगर मैं बात करूं तो एएस से हम इंड एएस पे आए थे तो चेंजेस ऑब्वियसली बहुत ज़्यादा थे।
अभी इंडेस और एग्जिस्टिंग कोर्स में और नए कोर्स में भी इंडेस प्रपोज्ड है, बट डेफिनेटली पेपर पैटर्न में थोड़ा चेंज हो सकता है। केस स्टडी बेस्ड एक क्वेश्चन हो सकता है, पॉसिबली आ जाए ट्वेंटी मार्क्स का, जिसमें मल्टीपल अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स या इंडेस कह लें एक ही क्वेश्चन में टेस्ट किए जाए। तो इसलिए अगर आप ऑलरेडी एग्जिस्टिंग बैचेस कर चुके हो तो आपका काम रिवीजन अमेंडमेंट्स प्लस खूब सारी क्वेश्चन प्रैक्टिस से हो जाएगा। लेकिन अगर अभी तक आपने बैचेस शुरू नहीं करी है या जस्ट स्टार्ट करी है within a month's time, I would suggest कि आप उसको इमीडिएटली स्टॉप करके इमीडिएटली आप फ्रेश बैच के लिए एनरोल कर लीजिए। कृपा करके कोई ब्लेंडिंग का विकल्प ना चुने। ब्लेंडिंग का मतलब क्या होता है? हिंदी में ब्लेंडिंग को बोलते हैं खिचड़ी, जिसमें कुछ कुछ बैच अपनी हो चुकी है as per the existing study material, बची हुई बैच फिर नए मटेरियल से आएगी या पूरी बैच पुराने मटेरियल से, फिर हम नए मटेरियल का आखिरी आखिरी का पोर्शन ऐड कर देंगे। नहीं, या तो आप पूरी की पूरी एग्जिस्टिंग बैच लीजिए और रिवीजन और नए क्वेश्चन आंसर्स प्रैक्टिस करें, या फिर आप पूरी की पूरी नई बैच पर रिलाई करें। आई वुड स्ट्रांगली सजेस्ट अगर आपके विद इन वन मंथ ही एफआर की प्रिपरेशन स्टार्ट हुई है तो you should stop and you should enrol for the absolute new batch, ताकि डे वन से आप वो करिकुलम, वो स्टडी मटेरियल से पढ़ाई कर रहे हैं जो नई बैच का है। और इसकी दुहाई आप मुझे मई 2024 का पेपर देने के बाद देंगे। आपके सीनियर्स अगर कोई हैं जो 2017 में न्यू कोर्स हैंडल कर चुके हैं तो आप उनसे पूछिएगा। जहां पर नया कोर्स अगस्त में लॉन्च हुआ था, people had started with their batches in August itself, वहां पे इंस्टीट्यूट ने स्टडी मटेरियल लॉन्च किया था सितंबर अक्टूबर में। एफआर की बात करूं तो I was one of probably one of the faculties who were late in starting the batches, क्योंकि मैंने कहा था इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल आए बिना बैचेस स्टार्ट नहीं करेंगे। I started it in November और उसका फायदा साफ तौर पर बच्चों को मिला। क्यों? क्योंकि उनका इनिशियल जो स्टेपिंग स्टोन था नए सब्जेक्ट के लिए, क्योंकि इंडेस आए थे, that was absolutely perfect because वो उस माइंडसेट के साथ उन्होंने पूरा पढ़ा। बहुत सारे स्टूडेंट जिन्होंने ओल्ड सिलेबस से न्यू में शिफ्ट किया वो हमेशा उस फील्ड में रहते रहे आखिरी समय तक। इसलिए what we've also done is, because we personally feel कि absolute new batches would be the best solution for you, we've also given कि FR की बैचेस में there would be, अगर आप रिकॉर्डेड मोड पर जाते हैं तो दो साल की वैलिडिटी रहेगी। अगर आप लाइव मोड में जाते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट बैकअप मिलेगा with six months validity, which we can extend based on your request. इसके अलावा if you do a pre recording, in fact आप ये जो बैच स्टार्ट होती है अगर आप इसको अभी एनरोल करते हैं, बिकॉज वी पर्सनली वांट कि आप इस पर शिफ्ट हों ताकि आप बेस्ट अपफ्रंट एकदम फ्रेश सारी चीज़ें कवर कर सकें।
For that reason power batch, which is basically a comprehensive revision batch which covers each and every topic comprehensively, systematically in 70 hours, जिससे आप एफआर को ऐसा रिवाइज कर पाओगे कि एग्जाम से पहले अगर आपने टॉपिक वाइज उसे एक बार स्पीड में देख लिया तो पूरा जो आपने क्लास में पढ़ा है रिवाइज हो जाएगा बहुत अच्छे से। उसका एक्सेस आपको फ्री मिलेगा, आपको आपकी एग्जाम तक free mentorship from qualified chartered accountants who've been given mentorship with FAST for 6 months to a year मिलेगी till your exams, and also you'll get free test with evaluation. ये सब if you go for the pre booking thing. तो ये प्री बुकिंग आप कर सकते हैं। Batch as proposed is going to start from, तो this is basically your pre booking batch details, और आपकी बैच शुरू होने वाली है 15 जुलाई और 1 week from the announcement of the ICAI material. 90 lectures में हम पूरे एफआर को कवर करेंगे। I think 80 lectures to 90 lectures में हो जाना चाहिए, बिकॉज इंस्टीट्यूट का कंटेंट मोर और लेस सिमिलर है। क्वेश्चन आंसर्स नए आएंगे तो उसका हमें थोड़ा सा कंटेंट लगेगा। ऐसे भी हमारी प्रीवियस बैच 100 लेक्चर्स सम 300 प्लस आवर्स की थी। थोड़ा सा समय के साथ साथ फाइन ट्यूनिंग, नोट्स के डेवलपमेंट और ये सारी चीज़ों से एक लर्निंग कर्व से ऑब्वियसली बैच के ड्यूरेशन कम होते हैं। इसका मतलब 15 जुलाई if we start tentatively 31 अक्टूबर तक अपना बैच कंप्लीट हो जाएगा। इसमें लाइव में आपके पास बैकअप है। देन अगर आपकी आर्टिकलशिप इशू है तो नौ नौ तीस, साढ़े नौ के बाद का पूरा लेक्चर बैच खत्म होते से ही आपको फास्ट की ऐप पे लाइव एक्सेस मिल जाता है। Apart from the regular backup you have this backup also. This is articleship friendly batch what we call. Recorded आपको सारे मोड्स पर मिलेगी। बुक्स में इस बार what we have done is we have created Brahmastra for the full course. We have already designed and redesigned our books. पहले ब्रह्मास्त्र सिर्फ मेजर टॉपिक्स की आती थी, बचे हुए के द्रोण चार्ट्स आते थे। अब हमने पूरे एफआर के सिलेबस के लिए what we have done is we have created the Brahmastra. ये आपकी ब्रह्मास्त्र की किताब है जो पहले हम मेजर टॉपिक्स यानी कि जो लार्जर और लेंदी टॉपिक्स होते थे उसके लिए यूज़ करते थे। अब इस ब्रह्मास्त्र को we are going to in fact, क्योंकि अभी एफ आर फास्टर की बैचेस चल रही है तो हम ऑलरेडी ये पर्टिकुलर बुक यूज़ कर रहे हैं। ये पर्टिकुलर किताब अब आप यूज़ करोगे और इस किताब में what we have done is we have got all the amendments also incorporated. जैसे अब आप अभी की बैच अगर आपकी कर रहे हैं तो आप देखिए इंड एएस 1 में एक बहुत इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट आया है मटीरियल अकाउंटिंग पॉलिसी इंफॉर्मेशन से। तो आप ये देख लो कि अभी जो आप बैच देख रहे हैं उसमें क्या ये अमेंडमेंट इनकॉर्पोरेटेड है या नहीं है। अगर आपने कोई ऐसी बैच ज्वाइन करी है जो रिसेंटली लाइव स्टार्ट हुई है, और अगर ये नहीं है तो आप समझिए कि इंड एएस अमेंडमेंट्स ही उसमें कवर्ड नहीं है जो 2023 में हुए, जिसमें अगर आप देखेंगे तो been around 8 to 10 standards इसमें अमेंडमेंट हुए। Not major, all of them are not major, but at least 3 amendments are very major. तो ये आपकी ब्रह्मास्त्र पहले भी आपको मिलती थी। इसके अलावा now what we'll also have is we'll have the Brahmastra for all the smaller Ind AS topics. तो ये इस तरह से हमने पूरी एक किताब बना दी है। लॉजिक अब इसका सिंपल है। पहले हमारा कंसेप्ट ये हुआ करता था कि हम क्लास में पढ़ते थे ब्रह्मास्त्र से, साथ साथ में रेगुलर बैच में चीज़ों को नोट करते थे <clears throat> और रिवीजन के लिए द्रोण चार्ट्स यूज करते थे।
Now we change that concept to FR and audit both. एक ही बुक है जिससे आपको क्लास में भी पढ़ना है, उसी से आपको रिवाइज भी करना है एग्जाम से पहले, आपके रिवीजन वीडियोस भी उसी के ऊपर बेस्ड आएंगे और सारी की सारी चीज़ें आपको उसी से करनी है। तो दैट मीन्स अब एक ही कंटेंट की आपकी बुक है जो दो पार्ट्स में आपके पास आएगी, ताकि लेके चलो तो आपके हाथ बॉडी नहीं बन जाए। And in two parts you get the Brahmastra. That's about it, finish. What we have also done is in audit also we have launched Brahmastra. <clears throat> क्या बात कर रहे हो सर? जी हाँ, यानी अब ऑडिट की भी आपकी किताब ब्रह्मास्त्र जैसी हो गई है जिसमें आपके जितना ऑडिट का नया सिलेबस का कंटेंट है वो पूरा का पूरा कंटेंट इस फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा। तो ये जो हैंड रिटन नोट्स फॉर्मेट की बुक है, this single book will be enough for you for A doing the content and B also revising it. Drone charts में हम क्या करते थे, समरीज लेके आते थे। उसके लिए हमने ब्रह्मास्त्र में क्या किया है, जो भी कीवर्ड्स हैं उनको अलग कलर से हाईलाइट कर दिया। तो अब आप पूरा एक जगह से पढ़ेंगे, आखिरी के रिवीजन के समय आपको क्या करना है, आप वो कीवर्ड से ले लेंगे। ब्रह्मास्त्र में क्या होता था, बहुत सारी चीज़ों को हम डिटेल में कवर करते थे, कई चीज़ें जो इंस्टीट्यूट के स्टडी मटेरियल में पर कभी एग्जाम में नहीं आई है वो भी कवर होती थी। ऐसे टॉपिक्स को हमने ब्रह्मास्त्र में एक अलग कलर से हाईलाइट कर दिया है कि ये एग्जाम में पूछी कम गई है पर आपके कोर्स का पार्ट है। तो we have created one book which is sufficient in itself. Then what we have also done is अब <clears throat> एफआर में you get striker, but now every striker question solved unsolved, जितने भी क्वेश्चन हैं ऐसे सभी सॉल्व होते हैं एक्सेप्ट कॉन्सेप्ट बिल्डर। उन सबके पास एक क्यूआर कोड है, आप स्कैन करो, फास्ट के ऐप पे आपको सोल्यूशन दिखेगा। तो अगर आपके स्ट्राइकर में 1200 क्वेश्चन है तो उन 1200 क्वेश्चन के सॉल्यूशंस मिलेंगे। इसका मतलब ये नहीं है क्लास में डिस्कस नहीं होंगे, वो तो होंगे, पर स्टूडेंट्स ने कहा सर कई बार ऐसा होता है कि एफआर की बैच ली, एग्जाम एक साल दो साल बाद है, तब कोई क्वेश्चन में डाउट आता है, फिर पूछना पड़ता है। तो अब आप स्कैन करिए, आपको स्कैन करने से उसका पूरा ऑडियो वीडियो मिल जाएगा, आपको उसको फटाफट देखना है, आपका डाउट वहीं के वहीं क्लियर हो जाएगा। आपको कोई भी चीज़ के लिए यूट्यूब पे जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यूट्यूब में ढूंढने जाते हैं और देख के आ जाते हैं कुछ और। इस कारण से we have created this, whether it is FR और ऑडिट। ऑडिट में ऑलरेडी ये सुविधा है, अब एफआर में भी। और एमसीक्यू की बुक मेरी प्रिपेयर हो चुकी है, प्रिंट में चली जाएगी, एक बार ICAI का मटेरियल आ जाए वो आपके साथ पूरी शेयर कर दी जाएगी। एमसीक्यू आप समझ सकते हो इसका इंपॉर्टेंस लेवल क्या है, just because of the fact that MCQs हम themselves now have negative mark. चलिए, ऐसा लग रहा है कि भैया लाइव ले रहे हो और फोन आना शुरू हो गया, बोले सर डाउट है डाउट है। खैर, तो नेगेटिव मार्किंग है, इसके लिए एक अलग से एमसीक्यू की बुक बना दी है। जो अभी की अपनी एफआर की बैच है दोस्तों, उसमें ऑलरेडी अपन डेली एमसीक्यू सॉल्व करते हैं। रोज की क्लास में जो जो टॉपिक पढ़े उसके ऊपर दस दस पंद्रह पंद्रह एमसीक्यूज मैंने स्टूडेंट्स को जो मेरी लास्ट रेगुलर बैच थी उसमें दे रखे हैं, फास्टर में भी हम दे रहे हैं, क्योंकि पता था न्यू कोर्स में ऐसा होने वाला है। अब इसकी प्रॉपर हमने एक सेपरेट किताब बना दी है। This book in itself will have somewhere around thousand plus MCQ questions for you to practice, जिससे अपना वो जो नेगेटिव मार्किंग वाला इशू है वो भी अच्छे से हैंडल हो जाएगा, क्लास के साथ साथ भी कवर करेंगे। एफआर का टाइम होगा सुबह सात से सवा दस, audit will be six to nine. Live रहेगी, ये भी सब सिमिलर रहेंगे। बुक्स आपको मैंने बता दिया क्या रहेगा, एमसीक्यू की भी सेपरेट बुक रहेगी। तो बहुत ही सिंपल फॉर्मेट है।
45 lectures for audit, 90 lectures for FR. Both of them start somewhere around 15th of July. Pre-booking starts now at the FAST website. Books, one single book covers everything with keywords highlighted in audit for revision purposes. In fact, uh, question bank has every question's answers plus also audio pods or video pods for seeing the solution quickly. MCQ book for both of them and uh, live lectures morning evening. अगर आप चाहो तो दोनों साथ में करना है फॉर ऑडिट तो यू बहुत अच्छे से आप कर सकते हैं। टेंटेटिवली हम ये दोनों बैचेस को 90 और 45 लेक्चर्स 6 डेज अ वीक्स हमारी क्लास रहेगी, तो टेंटेटिवली 31 अक्टूबर या ऑडिट के केस में you can say some around fifteen of September तक कंप्लीट कर लेंगे। कोई भी डाउट्स है तो कमेंट में दीजिए। We are very excited about the new course. Let's see, student बहुत समय से रुके हुए थे, क्लैरिटी नहीं थी, you have this clarity now और अब इसके समय अपन तैयारी शुरू करेंगे। कईयों के डाउट्स हो सकते हैं कि सर हमने ऑलरेडी पुराना कोर्स ले लिया है, मटीरियल ले लिया है, तो उसका हम क्या करेंगे। एक महीने तक के लेक्चर्स देखे आप शिफ्ट कर लो, नहीं देखें you continue with that. Revision और मटीरियल कंटेंट आपको प्रोवाइड करेंगे विदाउट एनी एडिशनल कॉस्ट, उससे आप हैंडल करेंगे। कईयों के डाउट हो सकते हैं सर न्यू में शिफ्ट होने से क्या जॉब एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी बढ़ेगी? मुझे ऐसा बहुत सब्सटैंशियली नहीं लगता और ऐसे भी आपके पास वो ऑप्शन रहेगा नहीं। ये मत सोचना कि नवंबर का अटेम्प्ट स्किप करके मैं मई पे चले जाऊं जस्ट बिकॉज कि मैं न्यू कोर्स का स्टैंप लेके पास हो जाऊं। Thank you very much and wish you all the very best. अब मिलते रहेंगे अपन रेगुलरली।